प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज के डेट में यानी कि 3 नवंबर 2023 के डेट में बिहार स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से कई सारे बड़े फैसले लिए गए हैं। बैठक हुआ है जहां पर भी स्वास्थ्य विभाग के कई सारे अहम फैसला लिया गया। सभी कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। तेजस्वी यादव ने नई बहाली को लेकर के जो डेढ़ लाख का वादा किए थे उसके उपलक्ष्य में भी बड़ी जानकारी दिया है। कब तक वैकेंसी आ सकता है वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा। साथ ही में BTSC Anm दस हजार सात सौ के लिए भी कुछ अपडेट होंगे। एक्सरे, ओटी, ईसीजी सभी के लिए अपडेट होने वाला है, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। साथ में जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल सेट कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, जानकारी के ऊपर चलते हैं। सबसे पहले तो तो सबसे पहले तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट दे देना चाहता हूं स्वास्थ्य विभाग की बहाली को लेकर के। इसके बाद आपको BTSC Anm दस हजार सात सौ नौ की रिगार्डिंग में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। जैसा कि आपको पता होगा, कल के डेट में तेजस्वी यादव ने आ, गांधी मैदान में यहां से करीबन आप कह सकते हो डेढ़ लाख शिक्षकों को यहां पर नियुक्ति प्रमाण पत्र बांटा है। अब उसके बाद तेजस्वी यादव का एकदम सीधा कहना है कि अब हम लोग स्वास्थ्य विभाग में जुट जाएंगे, यानी कि जो स्वास्थ्य विभाग का नियुक्ति का प्रोसेस है और जो भी यहाँ पर बहाली है अब आपको स्वास्थ्य विभाग में देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर भी बड़े पैमाने पे आपको नौकरी दिया जाएगा, उसी को लेकर के अपडेट है। अब स्वास्थ्य विभाग में जल्द खुलेंगे नियुक्ति का पटारा। जी हाँ दोस्तों, पिटारा आ, बात किया गया है। राज्य सरकार शिक्षा विभाग के बाद स्वास्थ्य विभाग में यहां पर बड़े पैमाने पर नियुक्तियां की तैयारी कर रही है। आपको मैं बताना चाहता हूं, यहां पर नर्सों के लिए और डॉक्टर्स की वैकेंसीज तो आई हुई है। दस हजार सात सौ नौ BTSC के द्वारा नर्स के लिए वैकेंसी आया हुआ है, डॉक्टर की भी वैकेंसीज यहां पर प्रक्रियाधीन में है। और उसी प्रकार से पैरामेडिकल, जिसमें कि आपका एक्सरे हो गए, एक्सरे टेक्नीशियन हो गए, यहाँ पर और भी ईसीजी हो गए, सभी के लिए यहाँ पर अपडेट दिया गया है। ध्यान से समझिएगा दोस्तों। तो जानकारी ये दिया गया है कि जल्द ही आप लोग को डेढ़ लाख यहाँ पर नियुक्ति स्वास्थ्य विभाग में भी देखने को मिलने वाले हैं और उसके लिए यहाँ पर जो भी जानकारी है वो आपको बताया गया है, जिसमें कि फार्मासिस्ट का भी जिक्र किया गया है, टेक्नीशियंस का भी जिक्र किया गया है, साथ में पैरामेडिकल यानी कि अब आने वाली वैकेंसी चाहे वो जीएनएम के लिए हो चाहे वो ड्रेसर के लिए हो, उन सभी को लेकर के ये अपडेट यहाँ पर जारी किया गया है दोस्तों। साथ ही में BTSC Anm दस हजार सात सौ नौ के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी बता देना चाहता हूं। देखिए, अभी के समय में मैं आपको बताना चाहता हूं, आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण था इन लोगों के लिए भी, क्योंकि बहुत सारे लोग का यहां पर जो कि लोगों को लग रहा था कि जो आज बैठक होगा उसमें कोई एएनएम के लिए अहम फैसला लिया जाएगा। और ये बात आप समझ लीजिए, अब जो भी प्रोसेस होंगे, जो भी प्रक्रिया BTSC के माध्यम से होगा, अब सभी कुछ BTSC Anm दस हजार सात सौ नौ के लिए करेगा, क्योंकि तेजस्वी यादव भी बता दिए कि अब स्वास्थ्य विभाग के ही ऊपर ध्यान दिया जाएगा। कुछ पोस्टर और भी हैं, वो भी मैं आप लोग को दिखाऊंगा, लेकिन मैं आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी बता देना चाहता हूं, जो भी एग्जाम को लेकर के वेट कर रहे हो, देखिए, प्रक्रिया पूरा एकदम एग्जाम के लेकर के है। आपको मैं बताना चाहता हूं दिसंबर में आपका चांस बहुत ज़्यादा है कि आपका यहां पर एग्जाम होगा। लगभग आप मान लीजिए एग्जाम दिसंबर में ही होगा, पर ऐसा कोई भी डेट नहीं फिक्स किया गया है कि यहाँ पर चार दिसंबर से एग्जाम शुरू होंगे और बहुत सारे जो वीडियोस आ रहे हैं उस पर आपको मानना नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ एग्जाम होगा तो एग्जाम की तैयारी के लिए आप सभी के लिए दोस्तों मात्र निन्यानवे रुपए में आपको 10 सिंपल सेट, जी हाँ दोस्तों 10 सिंपल सेट दिए जाएंगे और एक सेट में आपको 100 क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। आपको पता होगा जो सीबीटी एग्जाम होगा यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा वो भी आप लोग का 100 नंबर का होगा। तो उसी प्रकार से ये सिंपल पेपर आप सभी के लिए रहने वाला है। निन्यानवे रुपए में आपको टोटल 10 सेट दे दिए जाएंगे, तो आप लोग को ले लेना है। अब लेना कैसे है तो आपको नंबर एक बार नोट कर लीजिए, seven six three one three nine eight two six one. जी हाँ दोस्तों, छिहत्तर इकतीस उनचालीस बेरासी इकसठ, इस पर आपको व्हाट्सएप करना है और आपको चाहिए तो यहाँ पर आप मैसेज कीजिए और पेमेंट कीजिए। आपको इसी नंबर पर पेमेंट करना है ऑनलाइन माध्यम से और तुरंत से तुरंत आप लोग यहाँ पर हमारे पीडीएफ और जो भी यहाँ पर क्वेश्चन है उन सभी का लाभ उठाइए दोस्तों। साथ ही में दोस्तों ये भी पोस्टर जारी किया गया है यहाँ पर आरजेडी के माध्यम से। तो यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण ये पोस्टर होने वाला है क्योंकि नीतीश कुमार खोल रहे हैं नियुक्तियों का पिटारा, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग में जल्द डेढ़ लाख यहाँ पर पदों पर वैकेंसीज होंगी, जिसमें कि डॉक्टर, नर्स सहित अन्य पदों की भी बहालियां की जाएगी। यानी कि जो भी कर्मचारियों का कमी स्वास्थ्य विभाग में चल रहा है उन सभी के लिए बहाली यहाँ पर निकाली जाएगी दोस्तों। और दोस्तों सुनते चलिए, यहाँ पर आज के डेट में जैसा कि मैंने बताया था कि आपको कई सारे गुड न्यूज़ देखने को मिलेंगे, ये भी आप लोग के लिए बहुत ही बढ़िया गुड न्यूज़ होने वाला है। और भी यहाँ पर मैं आपको कुछ जो कि न्यूज़ बताने वाला हूँ स्वास्थ्य विभाग से रिलेटेड है, ये समझिएगा। स्वास्थ्य जो कि सरकार बोली, सॉरी सरकार बोली जल्द जल्द दे प्रोन्नति का प्रस्ताव, नहीं तो यहाँ पर होगा वंचित, होंगे वंचित। मतलब कि यहाँ पर बात किया गया है प्रोन्नति यानी कि प्रमोशन को लेकर के। आपको पता होगा लगातार जो कि स्वास्थ्य विभाग में प्रोन्नति को लेकर के अपडेट्स आ रहे हैं, तो उसी को लेकर के बात किया गया है कि जल्द से जल्द प्रोन्नति को लेकर के प्रस्ताव दिया जाए, चाहे वो यहाँ पर डॉक्टर्स हैं, चाहे वो एएनएम है, चाहे वो जीएनएम है, चाहे वो यहाँ पर कोई और पद है। सभी में आपको पता होगा लगभग जो भी यहाँ पर नियमावली जारी किया गया था उसके अनुसार जिनमें भी प्रोन्नति का सिस्टम लागू किया गया है उसके लिए जल्द से जल्द यहाँ पर प्रोन्नति का यहाँ पर नियम लाया जाए और उन सभी को प्रमोशन दिया जाए। यहाँ पर भी बात किया गया है स्वास्थ्य विभाग के भी स्वास्थ्य विभाग ने 17 अक्टूबर को प्रोन्नति के प्रस्ताव सभी अस्पतालों में आमंत्रित किए हैं। इसके बावजूद यहाँ पर विभागीय को अब तक यहाँ पर कई जिलों का अभी तक कोई प्रस्ताव नहीं मिला है, यानी कि जो लिस्ट यहाँ पर मांगा गया था वो कई सारे जिलों का नहीं मिला है। तो जिलों की इस सुस्ती के बाद स्वास्थ्य सॉरी स्वास्थ्य के उप सचिव जो कि शैलेश कुमार है उनके द्वारा ये अपडेट दिया गया कि जल्दी से जल्दी जो भी पत्र आपको भेजा गया है आप उसी पर काम कीजिए और जल्दी से जल्दी जो भी यहाँ पर चीज़ें हैं आपको प्रोन्नति को लेकर के जो कि लिस्ट भेजना है तो जल्दी से जल्दी लिस्ट भेजिए कि कौन लोग अच्छे काम कर रहे हैं। जैसा कि मैं बताया, आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण था क्योंकि आज के दिन में यहाँ पर बैठक भी होना था जो कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में होना था। तो यहाँ पर स्वास्थ्य विभाग से रिगार्डिंग में एक बड़ा आश्वासन आया है और एक बड़ा कैबिनेट ने बैठक में एक बड़ा फैसला लिया है, वो भी आप लोग समझ लीजिए। बैठक में जो फैसला लिया गया है वो है यहाँ पर कर्मचारियों के रिलेटेड, कर्मचारियों तो ये होने वाला है जो कि लिया गया है फैसला। अब ध्यान से समझिएगा फैसला क्या है। तो यहाँ पर अपडेट दिया गया है उन सभी कर्मचारियों के लिए जो भी B S A C S के अनुरूप काम कर रहे हैं, यानी कि आपका अगर इसका फुल फॉर्म देखिएगा तो स्वास्थ्य विभाग के जो कि अंतर्गत यहाँ पर बिहार राज्य एंड नियंत्रण या नियंत्रण समिति के द्वारा आ, काम कर रहे हैं और उन्हीं के साथ काम कर रहे हैं, तो उन सभी के लिए अपडेट जारी किया गया है कि कार्यरत कर्मचारियों का अब सेवा अवधि के दौरान अगर मृत्यु हो जाता है तो उनके लिए चार लाख, जी हाँ दोस्तों, चार लाख रुपए का राशि स्वीकृति दी जाएगी। और ये एक बड़ा एक अपडेट है, आप कह सकते हो एक बड़ा उन सभी के लिए खुशखबरी है, क्योंकि आशा बहनें लगातार इसको इसका भी मांग कर ही रहे थे। आ, जो भी धरना प्रदर्शन हो रहा है गर्दनी बाग में, तो उनके लिए भी अपडेट है दोस्तों। और अंत में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मैं बताना चाहता हूं, बिहार के राज्यपाल यानी कि आपके राजेंद्र विश्वनाथ के द्वारा एक बड़ा अपडेट आया है। उन्होंने ये कहा है कि आप शिक्षा की तरफ तो काम कर रहे हो वो बढ़िया है, लेकिन स्वास्थ्य के भी क्षेत्र में आपको काम करना चाहिए, क्योंकि सिर्फ शिक्षा से नहीं होता। अगर लोग एजुकेटेड होंगे तो वो अच्छी बात है कि लोग अच्छे से काम करेंगे, लेकिन आपका स्वास्थ्य भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर आप सरकार का देखिए तो एक शिक्षा है, एक स्वास्थ्य है, और यही सब चीज़ें होते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण होता है सरकार के लिए। तो इस पर भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अस्पतालों की स्थिति और जो भी यहाँ पर कर्मचारियों की स्थिति है वो अच्छी नहीं नजर आ रही है। आपको पता होगा इनको यहाँ पर आ, जो भी हमारी एनएम बहनें धरना किए हैं उसको लेकर के भी ज्ञापन सौंपा गया था जो कि राज्यपाल को, तो उनके द्वारा ये आश्वासन दिया गया। बाकी आप लोगों के लिए यही अपडेट था। अगर आपको जानकारी पसंद आया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते दोस्तों कोई नेक्स्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद दोस्तों।